अम्रावती जिले के करंजा बहिराम इलाके में फसलों पर शंक नाम का हमला हुआ है करंजा बहिराम शेत्र में लगबग 1370 फसल पर अब इन शंकों ने हमला किया है और ये पानी, पूल और छाल खाने लगे है जैसे जैसे पेड सूक रहा है, तूर, मिर्च और संत्रिक के पेड़ों पर कौनिफर्स का भी हमला हुआ है इस शंकों को अफ्रीकी घोंगा कहा जाता है अब इस शंकों अपने खेतों से कैसे हटाया जाए? ये सवाल अब किसानों को परिशान कर रहा है किसानों को दिन में तीन बार अपने खेत में जाकर खुद ही पेड से शंक निकालना पड़ता है बूल इस शंकों जमा कशे करा चे तेचा सटी आमाल वीचार पड़ लेला है माक्चा और शी कोरोना धाला कोरोना पिरेट मदे आमशी परिश्थी एकदम खलावली या और शी आता जमत्यम परिश्थी ती सुधराल लागली थोड़ो शी ताता है शंकों अडिचा प्रादिर भाला आमाला शाषन दरबारी कई वीचार ना खेली असता त्या चाथी कई आमाल भेटत नहीं जाली आए कोरोना काड़ा असले कालना ना मजूर आंचे शेता मदी आयले तायर नहीं पहले से ही कोरोना काल के कारण किसानों को श्रम नहीं मिल रहा इसले निराई के लिए दूसरे मजदूर को कपास की तुडाई के लिए दूसरे मजदूर को दूसरे काम के लिए दूसरे मजदूर को और अब ये शंक के लिए दूसरे मज़़ूरों को लगाना पड़ता है अगर वे अपना सारा पैसा केतिहार मज़़ूरों पर खर्च कर देते हैं तो उसे कीट नाशकों की कीमत की भी चिंता सताती है हाला कि वोड के अधिकारियों का कहना है कि ये कोई प्राकती आबदा नहीं है जोके शंक कीट नहीं है यहां के किसानों ने प्रशासन से किसानों को मुआवजा देने या किसानों की मदद करने की गुहार लगाई है गुलाची पाने मंधे वहाला सकान देनक वह शंक के किसे कीमत बुड़े देकरली बूड़ी बहले। लगाई हनु हुआ है ला से ऐसी टीक नाशकों की बहले। जन्न सेल तर आने दूसरा मंजे आपला घरगोती उपाय मंटल तर गुलाच्या पाने मदे आपन गोनपाट बिजु चन्यकाच्या वेस्ते बांदावर वगेरे टाकू आन नंतर से काय उटले नंतर तेच्यावर अट्रेक होततात त्या गोला करून आपन मारू शोक्तो मारन प्रहार अक्रम करून गोला करून Sाँ बिल पनाप़ करने मारे यह साब गला ह।